अंग्रेज शासनकाल लगभग समाप्त होने वाला था और आज़ादी मिलने ही वाली थी। यह उस समय की बात है। एक बालक रोज़ाना Ganga नदी को पार करके स्कूल जाया करता था। उन दिनों बरसात का मौसम था। Ganga नदी में पानी अधिक था। बालक के पास नाव से Ganga को पार करने के लिए पैसे नहीं थे। बालक उदास हो गया। तभी उसके पास दो उसके सहपाठी मित्र आए। एक ने उसके कान के पास आकर कहा, तू चुपचाप चलकर नाव में बैठ जा। इतने बच्चों में नाव वाले को क्या पता चलेगा कि तूने पैसा दिया या नहीं। किंतु मैं चोरी नहीं करूँगा, बालक ने दृढ़तापूर्वक कहा। दूसरा सहपाठी मित्र बोला, अच्छा तू चल, तेरा किराया मैं दे दूँगा। बालक ने कहा, तुम्हारा धन्यवाद, किंतु मैं तुम्हारा एहसान नहीं लेना चाहता हूँ। उस समय वह नाव वहाँ से चली गई। वह बालक नदी किनारे बैठा रहा और थोड़ी देर सोच विचार करने के बाद उसने अपने कपड़े उतार कर बस्ते में रख लिया और Ganga में कूद गया। समय पर विद्यालय पहुँच गया। वह बालक और कोई नहीं, हमारे पूर्व प्रधानमंत्री Lalbahadur shastri जी थे। उनका नारा था, Jai Jawan Jai Kisan.